What's up guys, I hope you all are doing well. मैं kajalsharma, स्वागत है आपका ClassesCampus पर, जहां मैं लेकर आती हूं आपके लिए डेली current affairs का पोस्टमार्टम। तो गाइस, आज डेट हो चुकी है twenty third of July twenty twenty. तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन एक मोटिवेशनल कोट के साथ, जो है, जब तक किसी काम को किया नहीं जाता तब तक वह काम असंभव ही लगता है। जी हाँ गाइस, नेल्सन मंडेला जी का यह वाक्य है, उनकी यह कोट इतनी पावरफुल है कि वो अकेले ही अपने देश को अकेले ही अपने देश को स्वतंत्र कराने में लगे लग गए। गाइस, आपको जानकर हैरानी होगी कि नेल्सन मंडेला जी ने अपनी ज़िंदगी के 28 साल जेल में बिताए। अंग्रेज़ों की हुकूमत के दौरान नेल्सन मंडेला जी ने इतना मतलब संघर्ष किया अपनी लाइफ में। उन्होंने जीवन के अपने 28 साल जहाँ पर उनके उनको तरह तरह की ताड़नाएं दी जाती थीं, उनके बावजूद भी उन्होंने अपने देश को आज़ाद किया और साथ ही रंग भेद नीति के लिए वहाँ पर उन्होंने आंदोलन भी किए। तो गाइज़, अगर वो अगर वो खुद इस काम को शुरू ना करते तो वो उन्हें यह काम बहुत ही असंभव लगता, लेकिन उनका यही नारा था कि जब तक आप किसी काम को नहीं शुरू करते हैं तब तक वह काम आपको असंभव ही लगता है। तो गाइस, उन्होंने जब वो काम करना शुरू किया तो क्या हुआ कि वो काम खुद ब खुद इजी होता गया और उन्हें आखिर में सफलता हाथ लगी। इसीलिए गाइस, आपको भी, आप भी जिसके बारे में आप सोचते हैं आपको भी वो काम करना है, उसको शुरू करना है एक बार, और बाद में वो काम आपके लिए इजी होता जाएगा। ठीक है गाइस, तो चलिए इसी मोटिवेशनल कोट के साथ बढ़ते हैं आज के सेशन की तरफ। और अगर आप हैं चैनल पर नए तो चैनल को कीजिए subscribe and hit the bell icon. तो गाइस, आज का पहला क्वेश्चन बना है कि हाल ही में भारत ने अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को फिर से शुरू करने के लिए एयर बबल का गठन किया है, कौन सा देश इसका हिस्सा नहीं है? तो गाइज, इसका आंसर होने जा, होने वाला है चीन। जी गाइज, इसमें चीन हिस्सा नहीं है। क्या है एयर बबल और क्या है अंतर्राष्ट्रीय उड़ान? गाइज, जैसा कि आपको मालूम है कि पूरी दुनिया भर में जो पैंडेमिक है, जो महामारी है कोरोना, जो कि चीन से आई है और शायद इसीलिए हमने चीन को इसमें हिस्सा नहीं बनाया है। तो गाइज, उन अंतर्राष्ट्रीय जो फ्लाइट्स होती हैं, इंटरनेशनल फ्लाइट्स होती हैं, कुछ देशों ने मिलकर, जैसे कि फ्रांस, यूके, ब्राज़ील, यूएस, तो इन सभी ने मिलकर ये अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों का, फ्लाइट्स का क्या किया है, इनको अलाउ किया है, मंजूरी की है। किस लिए? कि जो वर्किंग पीपल हैं, जो वर्किंग वीज़ा पर लोग जो आते हैं किसी देशों में, तो उनके लिए ये फ़्लाइट्स को उड़ाना शुरू किया है। लेकिन उसमें एक्सेप्शन एक्सेप्शन कौन है? चीन। चीन को उन्होंने शामिल नहीं किया है। तो गाइस, यह है न्यूज़, देख लीजिए, India to launch air bubble flights to US, UAE, France और जर्मनी। यानी कि इंडिया यूएस, यूएई, फ्रांस और जर्मनी से क्या करेगा, अपने एयर बबल फ्लाइट्स को, एयर बबल के तहत अपनी फ्लाइट्स को उड़ाएगा। ठीक है गाइस, तो यह थी न्यूज़ आज की पहली। और दूसरी खबर है, एक दुखद खबर है, जो है लालजी टंडन जी का निधन हो गया। वो थे राज्यपाल। जी हाँ गाइस, लालजी टंडन जी जो कि राज्यपाल थे, कहाँ के? मध्य प्रदेश के राज्यपाल थे लालजी टंडन। उनका हाल ही में निधन हो गया है। तो वो मध्य प्रदेश के क्या थे? राज्यपाल थे। तो गाइस ये रहे लालजी टंडन, जो कि माने जाते हैं अटल बिहारी वाजपेयी जी के बहुत ही करीबी। ठीक है गाइस, तो अटल बिहारी वाजपेयी के बहुत करीबी माने जाते हैं और ये बीजेपी के ही नेता थे। ठीक है गाइस, तो आपको याद रखना है लालजी टंडन। और अब इसी के साथ, इस न्यूज़ के साथ हमें अपना करना है क्या, स्टैटिक इंफॉर्मेशन लेनी है। ठीक है गाइस, तो अब हम जानते हैं कि गवर्नर न्यूज़ में आ गया है, गवर्नर की जो पोस्ट है, कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है, वो न्यूज़ में आ गई है। तो अब हमें करना है क्या, हमें जानना है गवर्नर के बारे में, जो कि प्रोविजंस हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। तो गाइज आपको जानना है कि जो गवर्नर है, या जो गवर्नर होता है वो स्टेट का होता है, आपको मालूम है, लेकिन जो स्टेट से स्टेट से रिलेटेड जो भी प्रोविजंस होते हैं वो कौन से संविधान के कौन से पार्ट में होते हैं गाइस, तो पार्ट सिक्स्थ में होते हैं। पार्ट सिक्स में होते हैं क्या, स्टेट्स के जो भी प्रोविजंस होते हैं। ठीक है, जो भी पोस्ट होते हैं, सीएम, एग्जीक्यूटिव जो काउंसिल होते हैं, उनके सब पार्ट सिक्स में होते हैं। और इसी तरीके से जो पार्ट सिक्स है वो कहाँ से शुरू होता है, कौन से आर्टिकल से होता है, तो 152 से 237 तक क्या होता है, पार्ट सिक्स है। ठीक है, इस कॉन्स्टिट्यूशन के जो आर्टिकल है 152 से 237 तक जो आर्टिकल्स हैं उसमें क्या है, गवर्नर के बारे में नॉलेज है। ठीक है, मतलब गवर्नर सॉरी स्टेट्स के बारे में बताया गया है 152 से 237। अब इनमें से जो गवर्नर है वो कौन से आर्टिकल में है, वो है गाइस 153 आर्टिकल में। 153 आर्टिकल आपको याद रखना है जो है गवर्नर से रिलेटेड। और आपको याद रखना है कि गवर्नर की नियुक्ति यानी कि अपॉइंटमेंट कौन करता है, तो वो है भारत का राष्ट्रपति। ठीक है गाइस, तो आपको ये याद रखना है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट खबर के लिए, जो है हाल ही में भारत ने मालदीव को कितने मिलियन डॉलर के फिटनेस उपकरण दान में दिए हैं। तो गाइस भारत जो कि अपने पड़ोसी देशों के लिए एक भाई की तरह उनका उनके काम आता है, उसी बीच में उसी के तहत भारत ने मालदीव को क्या किया है कि फिटनेस उपकरण दान में दिए हैं। किसको? मालदीव को, जो कि हमारा साउथ में श्रीलंका की साइड में क्या है, हमारा एक पड़ोसी देश है, ठीक गाइस। तो जिसको हम हम इन अपने सभी पड़ोसी देशों को क्या करते हैं, भाई की तरह, छोटे भाई की तरह ट्रीट करते हैं। तो हमने कोरोना पीरियड में उनको क्या किया है, फिटनेस उपकरण दिए हैं ताकि वो फिट रहें और कोरोना से मतलब अपनी इम्यूनिटी को अच्छे रखें और ताकि उन पर कोरोना कोरोना इफेक्ट ना कर पाए। तो आठ मिलियन डॉलर का, आठ मिलियन डॉलर के उपकरण दिए हैं भारत ने किसको, मालदीव को। गाइज इसी के साथ आपको रखना है याद कि जो भारत है वो मालदीव की समय समय पर सहायता करता ही रहता है। तो गाइज उसी की उसी के बीच आपको याद रखना है कि भारत ने जो मालदीव है उसकी आज तक क्या क्या सहायताएं की हैं जो कि आपके लिए इसके तहत बन जाती हैं क्या मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग्स, ठीक है। तो गाइज आपको याद रखना है कि 1988 में 1988 में भारत ने मालदीव को क्या हेल्प की थी, एक कैक्टस ऑपरेशन चलाया था जिसके तहत वहाँ की एक सरकार गवर्नमेंट थी उस टाइम की 1988 में जो गवर्नमेंट थी उसकी तख्ता पलटी होने से बचाया था, ठीक है गाइज। तो ये आपको याद रखना है कैक्टस ऑपरेशन। आपको पूछा जा सकता है कि कैक्टस ऑपरेशन भारत ने किस देश में चलाया, तो आपको याद रखना है कि मालदीव में चलाया, ठीक है। कब चलाया, 1988 में चलाया। इसी के साथ जब मालदीव को वहाँ पर पीने की पानी की कमी पड़ी, हालांकि जो मालदीव है एक आइलैंड कंट्री है जो मैं अभी आपको दिखाऊंगी भी, लेकिन वहाँ पर पीने की पानी की ड्रिंकिंग वाटर की क्या पड़ गई थी, कमी पड़ गई थी। इसलिए भारत ने अपने देश से यानी कि भारत से ऑपरेशन नीर, ऑपरेशन नीर चलाया। किस लिए, ताकि वहाँ पर हम पीने का पानी ड्रिंकिंग वाटर हम प्रोवाइड कर सके। ये कब किया था भारत ने गाइस, ये किया था 2014 की अभी की बात है, 2014 की कुछ टाइम पहले की ही बात है। तो गाइस ये आपको याद रखना है ऑपरेशन कैक्टस और ऑपरेशन नीर। और इसी के साथ जो बिल्कुल हाल फिलहाल की बात है वो है कोरोना की दवाई। जी हाँ गाइस, भारत ने मालदीव को कोरोना की दवाई भी प्रोवाइड कराई जिसका नाम आपको भले भांति अच्छे से जानते होंगे आप, जो है हाइड्रोक्लोरोक्वीन। हाइड्रोक्लोरोक्वीन की दवाई किसने, भारत ने मालदीव को प्रोवाइड कराई, जो कि गाइज आपको ये रखने हैं सभी याद, ठीक है गाइज। तो चलिए बढ़ते हैं, इसका मैप देख लेते हैं। और ये हमारे लिए जो स्ट्रेटेजिक उसमें बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। और गाइज ये जो उपकरण प्रोवाइड कराए हैं भारत ने वो है ये। तो देखिए गाइस ये ये जिम की तरह ही जो मतलब जैसे जिम में उपकरण होते हैं ऐसे ही ये उपकरण हैं, ठीक है गाइस। तो आप देख लीजिए इनको। और गाइस इसी के साथ कहाँ पर है मालदीव, तो देख लीजिए गाइस यहाँ पर रेड स्पॉट में है ये मालदीव, ठीक है, जो हमारे है साउथ में।
आज जैसे कि मैंने आपको नक्शा देखना बताया है कि जब हम अपने भारत को देखते हैं तो सबसे पहले बनाइए एक प्लस का निशान, ऊपर लिखिए नॉर्थ, साइड में लिखिए ईस्ट और नीचे एस साउथ यानी कि और साइड में वेस्ट यानी कि नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट। तो नीचे जो भारत के नीचे होंगे वो कौन होंगे? वो होंगे साउथ, हमारे सदर्न कंट्रीज होंगे। ठीक है गाइस, तो जो आपको रखना है याद, और ये हमारे स्ट्रेटेजिक कंडीशन में बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल अदा करता है। कौन? मालदीव। ठीक है गाइस, तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट खबर के लिए, जो है हाल ही में भारत ने किस उद्देश्य के लिए इजराइल के साथ सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो गाइस इसका आंसर होने वाला है साइबर सुरक्षा के लिए, साइबर सिक्योरिटी के लिए क्या किया है भारत ने, इजराइल के साथ समझौता किया है। तो गाइस जो भारत की जो एक संस्था है C E R T, C E R T CERT In, CERT In एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसने इजराइल की ऑर्गेनाइजेशन के साथ, इजराइल के साथ एग्रीमेंट पर साइन किया है, जिसके तहत हम करेंगे क्या, अपने साइबर को साइबर सिक्योरिटी करेंगे। सर्ट इन है जो एक संस्था है जिसकी फुल फॉर्म है computer emergency response team. Computer emergency response team है जो कि सर्ट इन है, उस वो जो कि भारत की एक संस्था है, वो साइबर सिक्योरिटी के लिए भारत में काम करती है। तो इसी ने इसराइल के साथ यह एग्रीमेंट साइन किया है। ठीक है गाइस, तो बढ़ते हैं और देख लेते हैं कि इसराइल की लोकेशन, इसराइल की लोकेशन है यहाँ पर। इसराइल इसराइल अक्सर न्यूज़ में रहता ही है, जो उसने अभी आ, हाल ही में किसके ऊपर, ईरान की जो नातांज जो एक न्यूक्लियर साइट थी उस पर अटैक भी किया था इसराइल ने। तो गाइज यह है इसराइल। ठीक है गाइज, और इसके पड़ोसी देश है लेबनान, जिसमें जिसमें जो ईरान है उसका एक संगठन है, आतंकवादी संगठन है हिजबुल्लाह। हिजबुल्लाह एक आतंकवादी संगठन है जिसको फंडिंग करता है कौन? ईरान। क्योंकि ईरान और जो ये है इसराइल है, ये आपस में बहुत पुराने दुश्मन हैं। तो गाइस जो ईरान है वो इसके पड़ोसी देश लेबनान को फंडिंग प्रोवाइड करता है, वहाँ का एक संगठन हिजबुल्लाह नाम से, हिजबुल्लाह नाम का संगठन है, आतंकवादी संगठन है, तो उसको फंड प्रोवाइड करता है ताकि वो समय समय पर इसराइल को करता रहे परेशान। तो गाइस इसीलिए इसराइल और टर्की की कभी नहीं बनती है। और इसराइल ने हाल ही में आपको मैंने कवर की थी न्यूज़ जो थी नातांज जो कि ईरान की एक न्यूक्लियर साइट है उस पर इसराइल ने किया है क्या अटैक। ठीक है गाइस, तो हमने इसराइल के साथ किया है क्या, ये न्यूक्लियर, ये जो साइबर अटैक, साइबर सिक्योरिटी होती है उसके लिए हमने किया है समझौते पर साइन। ठीक है गाइस, तो ये थी इसकी लोकेशन। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट खबर के लिए, जो है हाल ही में भारतीय मूल के चंद्रिका प्रसाद संतोखी की किस देश के राष्ट्रपति चुने गए हैं? चंद्रिका प्रसाद हैं जो किस देश के राष्ट्रपति चुने गए हैं? गाइस आपको याद रखना है सूरीनाम, जो कि भारतीय मूल के हैं, इंडियन बेस्ड हैं। कौन? चंद्रिका प्रसाद, यानी कि इंडिया में जिनका जन्म हुआ है और सूरीनाम में उन्होंने अपनी सिटीजनशिप ले ली है। तो गाइस आइए देख लेते हैं कि सूरीनाम जो देश है वो कहाँ पर है। तो गाइस सूरीनाम देश है साउथ अमेरिका में, जहाँ पर मैंने आपको जियोग्राफी जो बताया था, जहाँ पर अमेज़न के जंगल हैं और वहाँ पर एक जियोग्राफी का एक कॉन्सेप्ट भी बताया था, जहाँ पर हर शाम चार बजे क्या होती है, बारिश होती है। तो गाइस इसी के ऊपर है ब्राज़ील, और ब्राज़ील के बीच में से निकलती है इक्वेटर यानी कि ज़ीरो डिग्री लाइन, और ब्राज़ील से ही जिसकी सीमाएँ लगती हैं वो क्या है, सूरीनाम। सूरीनाम एक देश है जहाँ के हमारे भारतीय मूल के राष्ट्रपति इनको चुना गया है। ठीक है गाइस, तो आपको याद रखना है चंद्रिका प्रसाद जी को। तो बढ़े बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट खबर के लिए, जो है हाल ही में तमिलनाडु के किस पूर्व मुख्यमंत्री की जयंती पर शैक्षिक विकास दिवस के रूप में मनाया गया है? तो गाइस इनका नाम है के कामराज। जी हाँ गाइस, तमिलनाडु के पूर्व मुख्यमंत्री थे जिनकी जयंती पर हाल ही में शैक्षिक विकास दिवस के रूप में उनको मनाया जाएगा। या गाइस उनकी अभी हाल ही में पंद्रह जुलाई को पंद्रह जुलाई को क्या सेलिब्रेट की गई है? एक सौ सत्रहवीं बर्थडे सेलिब्रेट किया गया है उनका। एक सौ सत्रहवा जयंती उनकी मनाई गई है, जो के रा के कामराम जी के कामराज जी के बर्थडे वन सेवनटीन जो बर्थडे था उनका, उस पर क्या किया गया है, शैक्षिक विकास दिवस मनाया गया है, जो कि तीन बार तीन बार सीएम रह चुके हैं। कहाँ के? तमिलनाडु के। तमिलनाडु के तीन बार सीएम रह चुके हैं। कब थे? 1954 से 1963 तक तीन बार सीएम ये रह चुके थे गाइस। ठीक है, जो आपको रखना है याद, शिक्षा के विषय में है शैक्षिक विकास दिवस। ओके गाइस, तो आइए जान लेते हैं कामराज जी, जी के थोड़े बारे में। तो गाइस उनका एक प्लान था कामराज प्लान, जिसको जाना जाता है कामराज प्लान के नाम से। उन्होंने क्या किया था, कुछ रिफॉर्म्स किए थे। रिफॉर्म्स किए थे किस में, जो कांग्रेस है, कांग्रेस में कुछ रिफॉर्म्स किए थे। ये कांग्रेसी नेता थे, इन्होंने कांग्रेस में रिफॉर्म्स किए थे। ठीक है गाइस, और इन्होंने पूरे भारतवर्ष में पॉलिटिकल अवेयरनेस फैलाने का काम किया था। तो गाइस ये इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे लिए कामराज जी का बर्थडे 117, जिस पर शैक्षिक विकास दिवस मनाया जाया करेगा आज के बाद से। तो ये हैं कामराज जी, तो जिनको आपको रखना है याद। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, हाल ही में भारत ने किस कोविड नाइन्टीन के चरण एक व दो की नैदानिक परीक्षण शुरू किया है? तो गाइस इसका आंसर होने वाला है जाइकोव डी। गाइस जाइकोव डी जो भारत ने कोविड नाइन्टीन का इसको, इसके चरण है फर्स्ट और सेकंड जो फेज़ है इसको इसको टेस्ट करने के लिए जाइकोव डी एक वैक्सीन बनाई है। किसने बनाई है? जाइडस कंपनी। जाइडस कंपनी ने यह वैक्सीन बनाई है जाइकोव डी। तो इसके परीक्षण की यानी कि टेस्टिंग के बारे में जो हमारी भारत सरकार है उसने इसको दे दी है परमिशन, यानी कि वो फेज़ वन और फेज़ टू में इसका टेस्टिंग कर सकता है। तो गाइज ये आपको याद रखना है। और इससे पहले इससे पहले हालांकि ऐसा नहीं है कि इसने बनाई है, केवल इसने बनाई है, इससे पहले कोवैक्सीन बना बनाई थी किसने? कोवैक्सीन बनाई थी किसने? बायोफार्मा एक कंपनी है, बायोफार्मा एक कंपनी है, उसने बनाई थी, ठीक है। बायोफार्मा कोवैक्सीन एक और वैक्सीन बनाई है जो जाइकोव से पहले कोवैक्सीन बन गई है और बायोफार्मा कंपनी ने बनाई है। और जाइकोव किसने बनाई है? जाइडस कंपनी ने बनाई है, ठीक है गाइस। तो गाइस जान लेते हैं कि वैक्सीन क्या होता है, इसके ये कैसे प्रयोग में लाई जाती है। तो गाइस वैक्सीन कैसे प्रयोग में लाई जाती है उससे पहले आपको जानना होगा कि ब्लड के बारे में। तो गाइस ब्लड होता है और ब्लड में क्या हो, होते हैं? प्लाज्मा होता है और प्लाज्मा होता है पचपन परसेंट होता है प्लाज्मा और सेल्स होते हैं, बाकी जो बचे होते हैं वो सेल्स होते हैं। तो गाइस उसमें क्या होता है, जो वैक्सीन्स होते हैं उसमें जो उसमें प्लाज्मा जो होते हैं उसमें क्या होते हैं, एंटीबॉडीज़ होती हैं, यानी कि एंटीबॉडीज़ होते हैं जो जो करते हैं हमारी रोगों से लड़ाई, यानी कि बॉडीगार्ड होते हैं हमारी बॉडी के जो करते हैं फाइट किससे, रोगों से। और उसके साथ होते हैं एंटीजन। एंटीजन क्या होते हैं, जो रोग होते हैं एंटीजन, यानी कि एंटी एंटीबॉडी जो होती है वो लड़ाई करती है किससे, एंटीजन से। यानी कि एंटीजन अब कौन है हमारी जो फिलहाल में चल रहा है एंटीजन, वो कौन होगा गाइस, वायरस। जो कौन है, कोविड नाइन्टीन वायरस, यानी कि वायरस यानी कि कोरोना वायरस है जो है अब हाल फिलहाल में एंटीजन यानी कि हमारा दुश्मन। और हमारे इस दुश्मन को मार भगाने के लिए कौन है हमारे साथ खड़ा, जो है एंटीबॉडीज, जो हम होता है हमारा बॉडीगार्ड। तो गाइस आपको इस तरीके से याद रखना है, जो हमारा बॉडीगार्ड है वो होते हैं एंटीबॉडीज और एंटीजन जो हमारे होते हैं दुश्मन। तो कौन, कौन सा अब हमारा दुश्मन है हाल फिलहाल में, वो है कोरोना। आपको याद रखना है गाइस इसी तरीके से। तो इसको, इसके लिए इसको इसका इलाज करने के लिए क्या बनाया जाता है गाइस, वैक्सीन बनाया जाता है, जिसको बॉडी में इंसर्ट करके इंजेक्ट करके वैक्सीन को इलाज किया जाता है हमारा, ठीक है गाइस। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट खबर के लिए, जो है हाल ही में किस राज्य की पुलिस ने बच्चों और महिलाओं के खिलाफ अपराधों को रोकने के लिए साइबर हर जागरूकता अभियान चलाया है? तो गाइस इसका आंसर होने वाला है तेलंगाना। तेलंगाना जो एक सदर्न स्टेट है हमारा, तो साइबर हर है गाइस, ये साइबर हर एक अब कैंपेन है जो चलाया है तेलंगाना गवर्नमेंट ने। किस किस के लिए? बच्चों और महिलाओं के लिए। गाइस बच्चों और महिलाओं के लिए ये है जो साइबर अपराध होते हैं, साइबर क्राइम होते हैं, जो कि अभी भारत ने साइन किया है किसके साथ, आपको इंटरलिंक करते चलना है गाइस। इसराइल के साथ जो भारत ने अभी साइन किया है साइबर सिक्योरिटी के लिए ही किया है। तो अब देख लीजिए तेलंगाना, क्योंकि आप गाइस आपको देखने में आ रहा होगा कि आजकल बहुत ही ज़्यादा साइबर क्राइम बढ़ने लगे हैं। आपको, आपने सुना भी होगा कि फेसबुक की आईडी को बदलकर लोग बाग पैसे हड़पने की नीति कर रहे हैं अपनी हमारी आईडी को हैक करके। तो गाइस इस तरीके से आजकल बहुत ही ज़्यादा साइबर जो क्राइम्स हैं वो बढ़ने लगे हैं। इसलिए अब क्या कर रही है गवर्नमेंट, ज़्यादा साइबर सिक्योरिटी पर ध्यान दे रही है, ठीक है गाइस। तो आपको रखना है याद तेलंगाना, ठीक है, साइब हर है इसका नाम। तो गाइस चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट खबर के लिए, जो है हाल ही में नीला सत्यनारायण का निधन हो गया, वह किस राज्य की पहली मुख्य चुनाव आयुक्त थी? तो गाइस इसका आंसर होने वाला है महाराष्ट्र। हाँ गाइस, नीला सत्यनारायण जो थी ये महाराष्ट्र की पहली महिला चुनाव आयुक्त थी, ठीक है गाइस। तो देख लेते हैं इनके बारे में और इनका फोटो देखिए, ये है नीला सत्यनारायण जी। और ये जान लेते हैं कि जो इलेक्शन कमीशन इलेक्शन कमीशन जो है कॉन्स्टिट्यूशन में उसके क्या प्रोविजंस हैं और कहाँ कौन से आर्टिकल में वो दिए गए हैं। तो गाइस आपको याद रखना है कि जो नीला सत्यनारायण है इनका जो निधन हुआ है किस वजह से हुआ है, कोरोना के चलते हुआ है, ठीक है। कोरोना हो गया था उनको और कोरोना से उनकी मृत्यु हो गई है, ठीक है गाइस। तो अब जान लेते हैं कि क्या प्रोविजंस हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में किसके लिए, जो चुनाव आयुक्त होते हैं उनके लिए। तो guys election commission election commission जो है आर्टिकल 323, 24 में कौन सा इलेक्शन कमिश्नर है ये, सेंट्रल केंद्रीय जो चुनाव आयुक्त होते हैं उनके बारे में कौन से आर्टिकल में है, 324 आर्टिकल में। और जो स्टेट के इलेक्शन कमिश्नर होते हैं वो होते हैं फोर दो सौ तैंतालीस के, दो सौ तैंतालीस के आर्टिकल में जो होते हैं स्टेट के इलेक्शन कमीशन के बारे में बताया गया है, ठीक है गाइस। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट खबर के लिए जो आपको ये याद रखना है, और नीला सत्यनारायण जी हैं जो किनके कोरोना से मृत्यु हो गई है। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है जो है हाल ही में दुर्घटनाग्रस्त एयर इंडिया फ्लाइट 101 के अवशेष कहाँ पाए गए हैं? तो गाइस ये न्यूज़ है बहुत पहले की, लेकिन अब दोबारा से न्यूज़ न्यूज़ में आई है। क्यों? क्योंकि इसके कुछ अवशेष पाए गए हैं जो हमको रखने हैं याद, और हमारे लिए, भारत के लिए एक बहुत ही दुर्ग बहुत ही दुखद घटना थी यह एयर इंडिया फ्लाइट 101 की जो दुर्घटनाग्रस्त हो गया था जो हमारा प्लेन। तो guys mount blow mount blank mount blank जो था एक एक पर्वत है जो है कहाँ पर? फ्रांस में। तो गाइस फ्रांस में यह एक पर्वत है माउंट ब्लैंक। यहाँ पर हमारा एक एरोप्लेन था जो जो था एयर इंडिया फ्लाइट 101 नाम से, ठीक है गाइस। तो यह दुर्घटनाग्रस्त हो गया था और ऐसा कहा जाता है कि यह जो एयरप्लेन था इसका ये इसकी कोई नेचुरल ये एक्सीडेंट नहीं हुआ था, बल्कि इसको एक वेल प्लान के थ्रू इसको यह इसमें इसका एक्सीडेंट कराया गया था। तो गाइज यह इल्ज़ाम लगाया जाता है अमे, अमेरिका पर। क्यों लगाया जाता है और क्यों किया था अमेरिका ने ऐसा? तो गाइज आइए जानते हैं। तो गाइज अमेरिका तो गाइज जो ये एयर इंडिया फ्लाइट है इसमें जो थे हमारे कौन थे जो father of Indian nuclear programme, father of Indian nuclear programme जो थे होमी जहांगीर भाभा जी, होमी जहांगीर भाभा जी, उनका वो जा रहे थे इस प्लेन में बैठकर जो था एयर इंडिया फ्लाइट 101। होमी जहांगीर भाभा जो थे हमारे father of Indian nuclear programme, यानी कि जो हमने जब न्यूक्लियर परीक्षण किया था अपने देश में, उससे पहले जो हमारे साइंटिस्ट थे, बहुत महान साइंटिस्ट थे, उन्होंने क्या कहा था कि हम अपने, कि हम मैं, उन्होंने चाइना के जो चाइना ने उन्नीस सौ चौंसठ में अपना न्यूक्लियर टेस्टिंग कर ली थी, उन्होंने फिर होमी जे भाभा ने क्या कहा कि मैं 18 महीने के अंदर अंदर न्यूक्लियर बॉम्ब बनाकर तैयार कर दूंगा। तो गाइज इस वजह से जो अमेरिका था वो बिल्कुल नहीं चाहता था कि एशिया में कोई और कंट्री ऐसा आए जो न्यूक्लियर जो न्यूक्लियर पावर हो, जो न्यूक्लियर पावर हो। लेकिन इस वजह से जो अमेरिका है वो भारत से, भारत का दुश्मन बन बैठा और उसने होमी जे भाभा जी को मरवाने की पूरी प्लानिंग कर ली, ये ऐसा कहा जाता है और I think ऐसा सच भी है। तो गाइस ये अमेरिका अमेरिका पर इल्ज़ाम लगाया जाता है कि जो एयर इंडिया फ्लाइट है उसको, उसमें जो हमारे होमी जे भा, भाभा थे उनको अमेरिका द्वारा क्या कराया कराया गया, उनका मर्डर करा दिया गया, उस जो फ्लाइट थी उसको एक्सीडेंट उसका करा दिया गया। ठीक है गाइस, तो यह था एक बहुत ही कंट्रोवर्शियल है, ठीक है, लेकिन आपको इसको याद रखना है। और होमी जे भाभा जी की को आपको याद रखना है कि ये थे father of Indian nuclear programme, ये फादर थे इंडियन न्यूक्लियर प्रोग्राम के, जिस वजह से अमेरिका ने इनको मरवा दिया। ठीक है गाइस, और साथ ही इन्होंने स्थापना की थी किसकी, Tata institute, Tata institution of fundamental research, Tata institute of fundamental research, जहाँ पर मुंबई में इसकी स्थापना की थी। और साथ ही इसको एटॉमिक एनर्जी एस्टेब्लिशमेंट ट्रॉम्बे, जिसकी स्थापना मुंबई में की थी, और बाद में इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया, भाभा एटॉमिक रिसर्च इंस्टीट्यूट। ठीक है गाइस, जिसको मुंबई में जो इनका इंस्टीट्यूट है भाभा एटॉमिक रिसर्च इंस्टीट्यूट, जो कि आपको रखना है गाइस याद। ठीक है गाइस, तो गाइस जो होमी जे भाभा जी का जो ड्रीम था न्यूक्लियर, न्यूक्लियर शक्ति बनने का, वो तो उनके जीवन काल में पूरा नहीं हो सका बिकॉज ऑफ अमेरिका, बट उनका जो सपना था वो हमने वा-, वापस से पूरा किया कब, 1974 में। जी हाँ गाइस, 1974 में बुद्धा मुस्कुराए और उन्होंने क्या किया, यानी कि 1974 में हमने एटॉमिक न्यूक्लियर परीक्षण कर लिया, और जिसका हमने जिस मिशन का नाम रखा था बुद्धा मुस्कुराए। ठीक है गाइस, तो गाइस आपको ये याद रखना है। तो बढ़ते हैं और देख लेते हैं कि जो जो माउंट ब्लांक है, जो पर्वत है, वो फ्रांस में स्थित है, जहाँ पर हमारा ये दुर्घटना हुआ था, अमेरिका ने कराई थी, जो एक्सीडेंट कराया था होमी जे भाभा जी का, और जिसमें 177 पीपल को, पीपल थे, जो यात्री थे, उनको, उनका भी साथ में जो प्लेन क्रैश में उनका निधन हो गया, यानी कि सब मर गए। ये खबर है 24 जनवरी 1977। तो अब ये न्यूज़ में क्यों आई है गाइस, आप पहले ये देखिएगा। ये है हमारे होमी जे भाभा जी, जो कि एक ग्रेट पर्सनैलिटी हैं इंडिया की। ठीक है गाइस, तो हमें ऐसी पर्सनैलिटी पर गर्व करना चाहिए। और अब ये न्यूज़ खबर में क्यों है, क्योंकि आप इस इन इंसान को देखिए, ये हैं फ्रेंच के, जो कि जिनको यह एक अखबार मिला है। आप देख रहे हैं गाइस इसको, द हिंदू न्यूज़ भारत का नंबर वन न्यूज़पेपर है। ठीक है गाइस, भारत का नंबर वन न्यूज़पेपर है, जो इनको उसी माउंट ब्लैंक जो पर्वत है वहाँ पर इनको यह न्यूज़ मिला। ठीक है गाइस, जब यानी कि जो उन्नीस सौ छियासठ, यानी कि 1966 में जो प्लेन क्रैश हुआ, क्रैश हुआ था, उस तब का यह न्यूज़पेपर है जो अब इन व्यक्ति को मिला है। ठीक है गाइस, तो इस वजह से यह जो खबर है वो दोबारा से न्यूज़ में आई है। ठीक है गाइस, और आप सोच रहे होंगे कि ये न्यूज़पेपर अभी तक गला क्यों नहीं, तो गाइस जो प्लेन क्रैश हुआ था वो कहाँ पर था, माउंट ब्लैंक। माउंट ब्लैंक क्या है, एक पर्वत है, और पर्वत पर क्या होती है, पर्वत पर होते हैं बर्फ। तो गाइस बर्फ होती है और वहाँ पर जो बर्फ होती है वो कभी पिघलती नहीं है, और पिघलने की ना, ना पिघलने की वजह से ये जो न्यूज़पेपर है वो बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे कि अभी एक दो महीने पुराना हो। ठीक है गाइस, तो ये देखना है आपको। देखिए न्यूज़पेपर में क्या लिखा हुआ है, Indira Gandhi to be prime prime minister. यानी कि गाइस उस समय पर क्या था कि इंदिरा गांधी हाल फिलहाल में ही, यानी कि जनवरी 24 जनवरी का यह आई थिंक न्यूज़ है, न्यूज़पेपर है 24 जनवरी 1966 का, तो उसी उसी समय पर जो इंदिरा गांधी थी वो प्राइम मिनिस्टर बनकर आई थी। तो गाइस यह न्यूज़पेपर उसी को बताता है। ठीक है गाइस, तो first prime minister of India Indira Gandhi के बारे में इस न्यूज़पेपर में है। ठीक है गाइस, तो क्वेश्चन इलेवन जो लास्ट क्वेश्चन है वो है, हाल ही में डाई डाइमर भाषा डैम पावर प्रोजेक्ट खबरों में था, इसका निर्माण कहाँ किया जाना है? तो गाइस इसका निर्माण किया जाना है पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में। जो कौन कर रहा है इसका निर्माण? चीन कर रहा है। चीन और चीन कर रहा है पाकिस्तान की हेल्प किसको बनाने में? डाइमर भाषा डैम पावर प्रोजेक्ट है, इसको बनाने में चीन कर रहा है पाकिस्तान की मदद, और उसमें चीन सत्तर परसेंट फंड कर रहा है पाकिस्तान को, और कुछ जो फंड बाकी जो बचा फंड है यानी कि थर्टी परसेंट फंड जो है वो कौन करेगा? पाकिस्तान खुद लगाएगा। ठीक है गाइस, तो जो कि जिसका भारत करता है शुरू से ही विरोध, और इसलिए यह न्यूज़ में थी खबर। और इसी के साथ आपको जान लेनी है कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन जो है कि जो आपको एक एक एग्रीमेंट याद रखना है जो है 1960 का। 1960 में एक एग्रीमेंट हुआ था जो हुआ था नेहरू जी के नेहरू नेहरू जी के जवाहरलाल नेहरू जी के बीच, और वहाँ के एक जनरल थे जो थे अयूब खान। अयूब खान एक जनरल थे, यानी कि पाकिस्तान के अयूब खान एक जनरल थे। उनके बीच 1960 में Indus valley Indus Indus river की जो क्या हुआ था, उनके एग्रीमेंट हुआ था, इंडस एग्रीमेंट हुआ था। तो गाइस ये आपको याद रखना है 1960 में इंडस रिवर एग्रीमेंट हुआ था। उसमें क्या हुआ था कि जो इंडस की जो इंडस के आसपास की जो रिवर हैं उस उनको उनको भारत और चीन पाकिस्तान के बीच में बांट दिया गया गया था। तो गाइस उसमें तीन तीन जो नदियां थी वो इन दोनों देशों के पास आई थी। तो कौन सी नदी आई थी भारत के पास और कौन सी नदी गई थी पाकिस्तान के पास, तो देख लेते हैं। तो गाइस रावी नदी, रावी नदी, ब्यास ब्यास नदी और सतलज नदी। रावी, सतलज और ब्यास नदी किसके पास आई? भारत के पास आई। और अयूब खां के बीच, अयूब खां के पास यानी कि पाकिस्तान के पास आई कौन सी? चेनाब नदी, चेनाब नदी, झेलम नदी, झेलम नदी और इंडस रिवर। तो गाइस ये तीन तीन जो नदियां थी वो भारत और पाकिस्तान के बीच में बांट बांट दी गई। तो इस 1960 जो एग्रीमेंट था 1960 का इंडस रिवर एग्रीमेंट, तो गाइस आपको याद रखना है, आपको याद हो जाएगा आई आई सी जे के नाम से, ठीक है, आई सी जे के नाम से ये याद हो जाएगा आपको ये नदियाँ, और आर बी एस के नाम से आपको ये याद रख लेना है कि जो नदियाँ थी इनको एग्रीमेंट हुआ था, बांटा गया था। तो गाइस यह है पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर जो कि रेड में है, ये है भारत के पास, जो रेड कलर में है कश्मीर, ठीक है गाइस, रेड कलर में जो कश्मीर है वो भारत के पास है, और जो बाकी हैं ये गिलगित बाल्टिस्तान है जो, और यह है पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर, और यह जो छोटा सा क्षेत्र है ये क्या है, ये एक शक्सगाम रीजन है। ये किसने, पाकिस्तान ने किसको, चाइना को क्या कर दिया, गिफ्ट कर दिया, ताकि चाइना इसका ख्याल रख सके। अगर हम भारत इस क्षेत्र को क्या करें, अधिकार करने लगें, तो ताकि जो चीन है वो इसके क्षेत्र को बचा सके। इसलिए पाकिस्तान ने यह गाम जो शक्सगाम रीजन जो है वो पाकिस्तान को, सॉरी चीन को पाकिस्तान ने गिफ्ट कर दिया, ठीक है गाइस। तो आपको याद रखना है। और यह है अक्साई चीन, और यहाँ पर है सियाचिन ग्लेशियर और गिलगित बाल्टिस्तान, जो आपको याद रखना है, ठीक है गाइस। तो चलिए यही थे आज की क्वेश्चन, और question of the last video है, हाल ही में एशियाई विकास बैंक के उपाध्यक्ष के रूप में किस भारतीय को नियुक्त किया गया है? तो गाइस जिसका आंसर होगा अशोक लवासा जी को भारतीय एश-, एशियाई विकास बैंक के उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। तो गाइस क्वेश्चन फॉर यू है, किसे U S I B C global leadership award 2020 से सम्मानित किया गया है, जिसका आपको करना है कमेंट सेक्शन में क्या आंसर। ठीक है guys, thank you for watching, thanks for support.